देश में कोरोना के केसों में एक बार फिर से बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिसको लेकर केंद्र व राज्य की सरकारें जनता पर सुरक्षा संबंधी पाबंदियों को लगाने में जुटी हुई है। इसके चलते कई राज्यों में तो नाईट कफ्र्यू भी लागू कर दिया गया है। वहीं अंबाला बार एसोसिएशन द्वारा कोर्ट को जरूरी मामलों को छोड़कर बाकी के मामलों की सुनवाई के लिए एक मई तक बंद रखने का फैसला लिया गया है। बार एसोसिएशन के उप प्रधान मनप्रीत सिंह ने कहा कि देश में कोरोना की दूसरी लहर देखने को मिल रही है, जिसको देखते हुए केंद्र व राज्य की सरकारें कोरोना नियमों का सख्ती से पालन करवाने में जुटी हुई है। इसके चलते कुछ राज्यों में तो नाईट कफ्र्यू तक लगा दिया गया है। वहीं बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए अंबाला बार एसोसिएशन ने एक अहम फैसला लिया है, जिसके तहत आम मामलों की सुनवाई के लिए कोर्ट को एक मई तक बंद रखा जाएगा, क्योंकि भीड़ होने के कारण कोरोना संक्रमण फैलने का खतरा ज्यादा रहता है। वहीं इससे पूर्व भी बार एसोसिएशन ने कोरोना के चलते सभी वरिष्ठ वकीलों को कोर्ट में केसों की सुनवाई के लिए आने पर छूट देने का फैसला किया था। उप प्रधान ने बताया कि आमतौर पर कोर्ट परिसर में काफी भीड़ रहती है, जिसके चलते कोरोना फैलने का खतरा अधिक होता है और इसी खतरे को कम करने के उद्देश्य से एसोसिएशन द्वारा केवल आवश्यक मामलों की सुनवाई को छोड़कर बाकी सभी केसों की सुनवाई के लिए कोर्ट को एक मई तक बंद रखे जाने का फैसला लिया गया है। इस फैसले की कोर्ट के सभी वकीलों ने भरसक।
और क्या कारण रहेगा और कि, किस तरह की पेशियां जो हैं हो पाएगी, अपीलें हो पाएगी?
ऐसा फर्स्ट मई तक हमने कोर्ट्स बंद की हैं। कोर्ट्स बंद नहीं हुई, वर्क सस्पेंड हुआ है और उसमें ये है कि बेल एप्लीकेशंस होंगी, स्टे मैटर्स होंगे, सिर्फ एविडेंस नहीं होगी। इसके अलावा कोई अर्जेंट आर्गूमेंट्स हैं वो होंगे, या कोई जो ऑनरेबल हाई कोर्ट से टाइम बाउंड केसेस हैं वो होंगे। इसके अलावा नहीं कुछ होगा।
रीज़न क्या है sir?
Reason due to corona ji,
ji sir, इससे पहले ये भी फैसला लिया गया था कि जो साठ साल से ऊपर के एडवोकेट्स हैं उनको छूट दी जाएगी, वो भी जो है कोरोना के चलते ही।
ड्यू टू कोरोना जी।
जी सर, क्या फैसला था?
तो उसमें तो कॉपरेट कर रही हैं हमें कोर्ट्स,
जी।
और हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट से एक ऑर्डर आया है, सभी मेरे ख्याल सभी डिस्ट्रिक्ट में आया होगा, अम्बाला में तो आया है, कि जो वहाँ पे लोकल सेशन जजेस हैं हमारे ऑनरेबल, अगर उनको लगता है कि वहाँ उस डिस्ट्रिक्ट में पोजीशन थोड़ी ज़्यादा ख़राब है, वो खुद ही अपने हिसाब से डिसीज़न लेके जो भी वो फैसला करेंगी वो।
देखना सर, क्या ठीक है। सर, जो फैसला लिया गया है कोर्ट क्लोज को लेकर, क्या राय है सर इस पर आपकी?
देखो, जो कोर्ट में जो वर्क सस्पेंड करने का जो एक महीने के लिए फैसला लिया गया है, वो बेसिकली तो आम जनता की और वकीलों की उसके लिए ही लिया गया है, सुरक्षा के लिए, ताकि कोविड जो फैल रहा है आजकल बहुत ज़्यादा हरियाणा, अपने हरियाणा में भी, पंजाब में भी और थ्रू आउट इंडिया, तो उसकी डर की वजह से, क्योंकि यहाँ पर लोगों की चहलकदमी बहुत ज़्यादा रहती है, पूरे दिन में हज़ारों लोग कोर्ट में आते हैं, तो एक खतरा बना रहता है कि आपस में कहीं ना कहीं से ये जो महाबीमारी है फैल ना जाए। तो ये लोगों की सुविधा के लिए और लोगों की सुरक्षा के लिए ही फैसला लिया गया है हमारे बार एसोसिएशन द्वारा।
तो इस फैसले का आम जनता पर और आपके काम पर कितना प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, आम जनता पर भी थोड़ा प्रभाव पड़ेगा। सबसे ज़्यादा प्रभाव तो वकीलों पर पड़ेगा, क्योंकि वकील पहले ही एक साल का लॉकडाउन झेल चुके हैं। अब एक महीने का और थोड़ा सा उनको फ़र्क पड़ेगा ही, क्योंकि जब क्लाइंट नहीं आएंगे तो वकीलों की आय में भी फ़र्क पड़ता है। लेकिन ये एक ज़रूरत है इस टाइम, जो मुझे लगता है मेरे अनुसार कि एक मांग है समय की कि जान है तो जहान है। अगर जान रहेगी तो काम भी करेंगे और पैसा भी कमाएंगे।
सर, किस प्रकार के केसों में सुनवाई जारी रहेगी?
केसों में जो अर्जेंट मैटर्स हैं, जिसमें जैसे कि बेल एप्लीकेशंस हो गए, स्टे मैटर हो गए, और जो फाइनल आर्ग्यूमेंट्स पे जो केस पेंडिंग है आजकल, उनके ऊपर ज़रूर सुनवाई होगी। जो एविडेंस है वो पोस्टपोन कर दी गई है एक महीने के लिए।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर।